इसको सुकड़ करके सुलाया गया था इसको छोटी जगह में। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं उन्नीस सौ सड़सठ में आप देख सकते हैं कि ये जो है किस तरह पाँव को फैला करके। तो दोस्तों, इस पोस्ट के ज़रिए मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि फ़िलिस्तीन और इसराइल में जो कुछ चल रहा है, पूरी दुनिया को मालूम है कि यहाँ पर गलती किसकी है, कौन वहाँ पर पचहत्तर साल से जुल्म ज़्यादती को बढ़ावा दे रहा है। इसीलिए यहाँ पर आप रिजल्ट देख सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर जो आप वीडियो देख रहे हैं ये आज यानी कि तेरह अक्टूबर की वीडियो है, जहां पर मस्जिद जो कि कतर की जामे मस्जिद है, वहां पर लोग जो है जुमा की नमाज के बाद में आप देख सकते हैं कि किस तरह यहाँ पर प्रदर्शन करते हुए अभी जो फ़िलिस्तीन में जो कुछ हो रहा है, इसराइल की तरफ से जो फ़िलिस्तीनियों पर वहाँ पर जुल्म और ज़्यादती की जा रही है, उसी के ख़िलाफ़ यहाँ पर प्रोटेस्ट किया जा रहा है, एहतजाज किया जा रहा है और फ़िलिस्तीनी भाइयों के साथ में यहाँ पर हमदर्दी का ये जो इजहार किया जा रहा है, फ़िलिस्तीनी भाइयों पर जो इसराइल की तरफ से जुल्म और ज़्यादती हो रही है उसके ख़िलाफ़ यहाँ पर नाराबाजी की जा रही है। दोस्तों, मैं आप लोगों को बताता चलूँ, ये जो है कतर की वीडियो है। यहाँ पर आप लोगों को कतर की जो सबसे बड़ी मस्जिद है जामे मस्जिद बिन अब्दुल वहाब जो कि दोहा में है, वहाँ पर नमाज के बाद में आप देख सकते हैं कि किस तरह यहाँ पर लोग मुजाहरा कर रहे हैं। हालांकि आप लोगों को कतर में इस तरह की वीडियो देखने के लिए नहीं मिलेगी, क्योंकि कतर में इस तरह जो है प्रोटेस्ट करना वहाँ पर अलाउ नहीं है। प्रोटेस्ट करने वालों के खिलाफ में सख्त कार्रवाई की जाती है। लेकिन अभी का जो सिचुएशन कुछ इस तरह है, जिस तरह यहाँ पर प्रोटेस्ट हो रहा है, आप लोगों को किसी किसी वीडियो में ये जो आप देख रहे हैं इसमें से अक्सर लोग क्या है कि सब अरब कंट्री के होंगे, ये वर्कर होंगे, लेकिन इन्हीं के बीच में कतरी लोग भी, वहाँ के जो लोकल अरबी लोग हैं, उन लोगों को भी देखा गया है इस प्रोटेस्ट में शामिल होते हुए। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें आप लोगों को हर तरह के नज़र लोग नज़र आएंगे, चाहे वो अरबी कंट्री के हों या ये कि इसमें जो है पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, मेरे ख्याल से बांग्लादेश, इस जो इधर की कंट्री है, इन सारी कंट्री के लोग यहाँ पर जो है फ़िलिस्तीन के हमदर्दी में यहाँ पर जो है प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उनके हक में यहाँ पर नारेबाजी कर रहे हैं, जबकि इसराइल के खिलाफ यहाँ पर मुजाहरा किया जा रहा है। दोस्तों, इससे पहले भी मैं एक वीडियो आप लोगों के साथ में शेयर कर चुका हूँ, मैंने जिसमें आप लोगों को डिटेल से बताया था। स्क्रीन पर मैंने आप लोगों को मैप के जरिए समझाने की कोशिश की थी कि वहाँ पर फ़िलिस्तीन और इसराइल का क्या झगड़ा है। तो उस वीडियो के नीचे मैं आप में से जो है कुछ यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं, ये जो है दोहा यूनिवर्सिटी की वीडियो है, जहाँ के बच्चे वहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं, फ़िलिस्तीन के हक में वो लोग जो नारेबाजी कर रहे हैं, जबकि वहाँ पर जो है इसराइल जो फ़िलिस्तीन पर जुल्म और ज़्यादती कर रहे हैं, इनके ख़िलाफ़ यहाँ पर नारेबाजी कर रहे हैं। ये दोहा यूनिवर्सिटी की वीडियो है, तो वहाँ के बच्चे भी इस जो है प्रोटेस्ट में शामिल हैं। तो दोस्तों, मैं बता रहा था कि आप लोगों को, मैंने आप लोगों को मैप के ज़रिए समझाने की कोशिश की थी कि फ़िलिस्तीन और इसराइल के बीच में जो झगड़ा का असल वजह क्या है। अभी मैं आप लोगों को एक फ़ोटो के ज़रिए समझाने वाला हूँ। इस कार्टून फ़ोटो को जिसने भी बनाया है उसने बहुत ही अच्छा जो है समझाने की कोशिश की है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो है उन्नीस का जो क्या सिचुएशन था वो दिखाया जा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते एक बेड आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। ये बेड जो है पूरा का पूरा बेड पर एक फ़िलिस्तीनी आदमी सोया हुआ है। इस बेड का जो है पूरा मालिक एक फ़िलिस्तीनी है, जबकि बेड के नीचे में एक साइड में आप लोगों को यहाँ पर इसराइल का झंडा नज़र आ रहा होगा। यहाँ पर जो इसराइल को दूसरी शक्ल में दिखाया है, मैं उसको हाइड कर दिया हूँ जानबूझ करके ताकि कोई वीडियो के अंदर में कोई दिक्कत ना हो। तो दोस्तों ये जो है उन्नीस सौ छियालीस का यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फ़िलिस्तीन की सरजमीन का पूरा का पूरा मालिक वहाँ के जो है अरब लोग थे, जबकि आप उन्नीस सौ सैंतालीस में देख सकते हैं कि ये जो है इससे पहले जो जो है बेड के नीचे में यहाँ पर लेटा हुआ था, अब इसको जो है बेड के ऊपर में डाल दिया गया है। ये देख सकते हैं कि किस तरह ये आदमी जो है डरा सहमा हुआ जो देख रहा है पीछे की तरफ, जो कि ज़बरदस्ती इसके बेड पे सुला दिया गया है। जबकि उन्नीस सौ सड़सठ में दोस्तों आप देख सकते हैं इसको सुकड़ करके सुलाया गया था इसको छोटी जगह में, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं उन्नीस सौ सड़सठ में आप देख सकते हैं ये जो है किस तरह पाँव को फैला करके इसके पाँव को ऊपर में रख करके इसके पाँव के ऊपर में सर रख करके बिल्कुल आज़ाना आज़ादाना तरीके से सो रहा है। यहाँ पर यह दिखाने की कोशिश की जा रही है कि कैसे जो है इसराइल ने फ़िलिस्तीन की सरजमीन को स्टेप बाय स्टेप कैसे कब्जा किया। जबकि यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि 2000 आते आते इस जो है इसराइल ने तो ये बेड जो है 1946 में जो पूरा यहाँ पर फ़िलिस्तीन की सरजमीन थी, पूरा यहाँ पर फ़िलिस्तीन का बेड था, लेकिन इसराइल ने यहाँ पर क्या किया है कि इस बेड पर सोए हुए आदमी को लात मारकर उसको नीचे गिरा दिया है और इस बेड का खुद जो है मालिक यहाँ पर बन बैठा है। तो दोस्तों इस तस्वीर के ज़रिए बिल्कुल सही एकदम जो दिखाने की कोशिश की गई है कि इसराइल ने वहाँ पर वहाँ के जो लोकल लोग हैं उन लोगों की जो है किस तरह वहाँ पर ज़मीन को कब्ज़ा किया है। इस तस्वीर के ज़रिए यहाँ पर जो कार्टून के ज़रिए दिखाने की कोशिश की गई है। इस चीज़ को मैंने बारह लगभग जो है साढ़े दस मिनट की वीडियो में बताया था। अगर आपने नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को भी देख लें, मेरे ख्याल से आप लोगों को और भी बेहतर तरीके से बात समझ में आएगी। दोस्तों इससे पहले वाली वीडियो मैंने आप लोगों के साथ में एक और चीज़ शेयर किया था, वो ये कि कतर में एक होटल है जिसका नाम है पूरा वीडा। यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके बारे में लेटेस्ट खबर यह है कि इसका जो कतरी पार्टनर था वो कतरी पार्टनर इस होटल से निकल चुका है। इसके निकलने की वजह से यहाँ पर देख सकते हैं कि इस होटल को अब बंद करने की बात की जा रही है, मतलब कि ये होटल जो है बंद हो चुका है। इसके बारे में आप लोगों को एक बार फिर से बता दूं, वो ये कि इसका जो ओनर था वो जो है इसराइल की हिमायत का ऐलान कर रहा था, जिसकी वजह से यहाँ पर कतरी ने जब पार्टनरशिप को यहाँ पर तोड़ दिया इस होटल को यहाँ पर बंद होना पड़ा। दोस्तों मैं इस वीडियो का लास्ट अपडेट आप लोगों के साथ में शेयर करके इस वीडियो को एंड करने वाला हूं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आम लोगों से, चाहे वो वर्कर हो या ये कि कतरी हो, सब लोगों से यहाँ पर अपील की गई है। यहाँ पर O negative, A negative, B negative, A B negative, यहाँ पर अगर आप लोगों के पास में ब्लड है तो आप ब्लड को ज़रूर डोनेट करें। आप लोगों को अभी की सिचुएशन में ब्लड को बढ़ चढ़ करके डोनेट करने के लिए जो आप लोगों को हिस्सा लेना चाहिए, क्योंकि अगर ज़रूरत पड़ी तो इस ब्लड को बाहर भी भेजा जा सकता है जहां पर इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो आप लोगों से मैं कहना चाहूँगा कि आप लोग ज़रूर जो है ब्लड को डोनेट करें। आपके पास में जो भी ग्रुप हो, आप जाकर के ज़रूर डोनेट करें अगर ऊपर वाले ने आपको सेहतमंद बनाया है। यहाँ पर मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि आप जो है हमद हॉस्पिटल में जाकर के ब्लड को डोनेट कर सकते हैं। इसी तरह यहाँ पर बताया गया है कि मिनल हद खमीस, यानी कि संडे से लेकर के जुमरात तक सात बजे सुबह से लेकर के साढ़े नौ बजे रात तक आप जो है इसको डोनेट कर सकते हैं। जुमा को बंद रहता है, जबकि शनिचर को सुबह आठ बजे से दोपहर दो बजे तक। तो कल भी आप ब्लड को डोनेट कर सकते हैं सुबह आठ बजे से लेकर के जोहर के टाइम दो बजे तक। अगर आपकी हेल्थ ठीक ठाक है तो ज़रूर इस काम में हिस्सा लें। दोस्तों, यहाँ पर जो आप स्क्रीनशॉट देख रहे हैं, इस स्क्रीनशॉट को मैंने ट्विटर से लिया है। यहाँ पर जो आप लोग अकाउंट नजर आ रहा है, अगर इस अकाउंट को सर्च करते हुए इस पोस्ट को आप तलाश करेंगे तो आप लोगों को मिल जाएगा, तो आप जाकर के देख सकते हैं। इस सेंटेंस में यहाँ पर पूछा गया है कि आप लोगों की हमदर्दी किसके साथ में है, आप इसराइल को सपोर्ट करते हैं या ये कि फ़िलिस्तीन को सपोर्ट करते हैं। तो यहाँ पर इसमें जो है चौदह लाख सत्ताईस हज़ार एक सौ अठहत्तर इसमें वोट मिला है। इसमें से कहा गया है कि 40 परसेंट लोगों ने कहा है कि हम इसराइल के साथ में हैं, जबकि फ़लस्तीन के साथ में यहाँ पर 45.3 परसेंट यहाँ पर लोगों की तरफ से जो वोट आया है वो फ़िलिस्तीन के हक़ में आया है। तो इसका मतलब है कि ज़्यादा लोग फ़िलिस्तीन के हक़ में हैं, जबकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 14.8 परसेंट लोगों ने यहाँ पर किसी के भी हक़ में वोट नहीं दिया है, मतलब कि वो दोनों में से किसी को भी सपोर्ट नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस पोस्ट के जरिए मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि फ़िलिस्तीन और इसराइल में जो कुछ चल रहा है, पूरी दुनिया को मालूम है कि यहाँ पर गलती किसकी है, कौन वहाँ पर पचहत्तर साल से जुल्म ज़्यादती को बढ़ावा दे रहा है। इसीलिए यहाँ पर आप रिजल्ट देख सकते हैं कि अभी भी दुनिया में अक्सर बेशतर लोग फ़िलिस्तीन के हक में हैं। दोस्तों, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके आगे ज़रूर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। वीडियो को देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।